चित्र में दो रेखाएँ ए बी और सी डी परस्पर बिंदु ओ पर काटती है, यानी ए बी और सी डी दो रेखाएँ परस्पर बिंदु ओ पर काटती है। एंगल ए ओ सी थीटा है, यानी ए ओ सी थीटा है। Angle B O C phi है, angle B O C phi है और फाई इक्वल टू दिया हुआ है थ्री थीटा, तो थीटा का मान ज्ञात करें। अब चूंकि हम जानते हैं कि कोई किरण अगर किसी रेखा पर खड़ी है तो उससे बने कोणों का योग 180 डिग्री होता है, यानी थीटा प्लस फाई बराबर कितना हो जाएगा 180 डिग्री, यानी ये दोनों कोणों का योग कितना डिग्री के बराबर होगा 180 डिग्री के बराबर होगा। ठीक है, ये दोनों कोणों का योग 180 डिग्री के बराबर होगा। थीटा को थीटा लिखिए प्लस, अब क्वेश्चन में दिया हुआ है फाई इक्वल टू थ्री थीटा, यानी क्वेश्चन में दिया हुआ है फाई इक्वल टू थ्री, तो आप फाई के जगह पे लिख सकते हैं थ्री थीटा, यानी three theta equal to one eighty degree. Theta plus three theta कितना हो जाएगा फोर थीटा बराबर वन एट्टी डिग्री, यानी थीटा इक्वल टू ये कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी बटे चार, चार चौक सोलह, पाँच चौक बीस, चार चौक सोलह, पाँच चौक बीस, यानी कितना डिग्री हो जाएगा ये पैंतालीस डिग्री। तो थीटा इक्वल टू, तो थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री। ठीक है।